आज हम बात करेंगे Physical and Chemical Changes की। हम देखेंगे कि Physical और Chemical Changes क्या होती हैं। चेंजेस कहते हैं तब्दीली को, और ये तब्दीली किस में होती है? मैटर में। मैटर क्या होता है? कोई भी चीज़ जो वज़न रखती है और जगह घेरती है उसे मैटर कहते हैं। जैसा कि यहाँ पे ये चॉकलेट है, और चॉकलेट क्या होती है? ये मैटर है क्योंकि ये वज़न भी रखती है और जगह भी घेरती है। इसी तरह पानी क्या होता है? मैटर, और ये पौधा भी मैटर है। ये मैटर चेंज हो सकता है, यानी इसमें तब्दीली भी आ सकती है। जैसा कि हम देख रहे हैं ये चॉकलेट पिघल रही है, यानी मेल्ट हो रही है। तो ये क्या हो रही है? सॉलिड से लिक्विड में जा रही है। तो मैटर में दो तरह की चेंजेस आ सकती हैं, यानी दो तरह की तब्दीलियां आ सकती हैं। एक ये होती है कि ये एक हालत से, यानी एक स्टेट से, सॉलिड लिक्विड गैस में से किसी एक स्टेट से दूसरी में तब्दील हो जाए, और दूसरा ये होता है कि मैटर ही रहे लेकिन वो एक चीज़ से दूसरी चीज़ बन जाए। तो ये दो तरह की चेंजेस होती हैं। जब मैटर एक हालत से दूसरी हालत में जाता है और वो कोई नई चीज़ नहीं बनाता तो हम कहते हैं वो होती है Physical चेंज, यानी मैटर में Physical तब्दीली आई है। लेकिन जब मैटर इस तरह से तब्दील हो कि एक नई चीज़ बन जाए तो हम देखते हैं कि वो Chemical चेंज कहलाते हैं, वो तब्दीली Chemical चेंज कहलाती है। आइए अब हम पहले Physical चेंज के बारे में पढ़ते हैं, उसके बाद हम Chemical चेंज के बारे में पढ़ेंगे। जब हम Physical Changes की बात करते हैं तो सबसे पहली चीज़ हम ये देखते हैं कि इसमें इस तब्दीली के बाद कोई नई चीज़ नहीं बनती, यानी नो न्यू सब्सटेंस फॉर्म्स। मिसाल के तौर पे यहाँ पे हमारे पास वैक्स है। वैक्स होती है मोम, जैसा कि मोमबत्ती की भी वैक्स होती है। मोमबत्ती भी मोमबत्ती क्यों कहलाती है? क्योंकि वो मोम से बनी होती है, और मोम क्या होती है? वैक्स। जब मोम को हम पिघलाएं तो हम देखते हैं वो इस तरह से, और हम देख रहे हैं मोम जो थी वो सॉलिड हालत में थी, लेकिन पिघलने के बाद ये लिक्विड हालत में चली गई है।
यानी कि पिघली हुई हालत में आ गई है, जो कि लिक्विड स्टेट है। इसका मतलब हुआ कि Physical Changes कौन सी चेंजेस होती हैं जिसमें सिर्फ कहाँ पे तब्दीली आती है, शेप में यानी कि शक्ल में, जैसा कि यहाँ इसकी शक्ल तब्दील हो गई, साइज़ में, अब वही साइज़ तो नहीं रहा। इसी तरह स्टेट ऑफ द सब्सटेंस में, यानी कि अगर वो सॉलिड थी तो लिक्विड बन गई, अगर लिक्विड थी तो वापस सॉलिड बन गई, लिक्विड थी तो गैस बन गई या गैस से लिक्विड बन गई। तो इस तरह से सॉलिड लिक्विड गैस में से स्टेट तब्दील हो गई या साइज़ तब्दील हो गया या शेप में तब्दीली आ गई, लेकिन कोई नई चीज़ नहीं बनी। ये भी वैक्स थी, ये भी वैक्स है। इसी तरह अगर हम इस मोम को ठंडा कर दें तो ये वापस सॉलिड में तब्दील हो जाएगी। बिल्कुल इस तरह से कि आपके पास अगर चॉकलेट हो और आप उसको गर्मी में रखें थोड़ी देर तो वो पिघल जाएगी, क्योंकि वो गर्म हो जाएगी तो वो लिक्विड में आ जाएगी और वो पिघल जाएगी। लेकिन अगर आप चॉकलेट को फ्रीज़र में रख देंगे तो वो वापस सॉलिड फॉर्म में चॉकलेट पूरी बन जाएगी। और ये भी तब्दीली है, जब चॉकलेट मेल्ट हुई और वो इस तरह लिक्विड में आ गई तब वो तब भी Physical चेंज था, तब भी एक तब्दीली आई थी किसमें, स्टेट ऑफ द सब्सटेंस और शेप में। और जब हम देखते हैं कि यही चॉकलेट हमने फ्रिज में रख दी तो वो दोबारा से सख्त हो गई और वो सॉलिड बन गई, तो वो भी क्या होती है, तब्दीली होती है, Physical चेंज। इसका मतलब ये हुआ कि Physical चेंज को हम रिवर्स भी कर सकते हैं, तो ये रिवर्सिबल चेंज होता है। रिवर्सिबल चेंज यानी ऐसी चीज़ जो आगे भी जा सकती है, जो पीछे भी जा सकती है। तो यहाँ पे रिवर्सिबल चेंज का मतलब क्या होगा कि हम वैक्स को, सॉलिड वैक्स के टुकड़े को से लिक्विड वैक्स भी बना सकते हैं और लिक्विड से वापस हम चेंज कर सकते हैं इसको सॉलिड वैक्स में भी। तो इसका मतलब है Physical Changes रिवर्सिबल चेंजेस होती हैं। Physical चेंज की कुछ और एग्जांपल्स देख लेते हैं। जैसा कि हमारे पास यहाँ पे वाटर की तीन मुख्तलिफ स्टेट्स हैं, जैसा कि आइस यानी कि बर्फ़ जो सॉलिड स्टेट है, वाटर यानी कि पानी जो कि लिक्विड स्टेट है, और स्टीम यानी कि गैस जो कि, यानी स्टीम यानी कि भाप जो कि गैस स्टेट है। अब इन हालतों में जब तब्दीली आती है तो वो भी Physical Changes होती हैं। जैसा कि जब आइस पानी में तब्दील होती है तो कब होती है? जब आइस को थोड़ी सी गर्माइश मिलती है, यानी बर्फ़ को अगर हम थोड़ी सी गर्माइश दें तो वो पिघल के पानी बनाती है।
और इस प्रोसेस को कहते हैं या इस अमल को कहते हैं मेल्टिंग। फिर इस पानी को अगर हम क्या करें, इसको हम उबालें यानी कि हीट करें और इसको ज़्यादा आँच दें तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा जब दर्जा हरारत मिले और गर्माइश मिले तो ये इसमें से भाप निकलना शुरू हो जाती है, यानी कि ये क्या होने लगता है, इसमें बुलबुले बनने लगते हैं और इसकी, इस पानी की भाप बनना शुरू हो जाती है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को कहते हैं बॉइलिंग। और ये हमारे पास क्योंकि एक हालत से दूसरी हालत में तब्दीली आ रही है, यानी एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जा रही हैं, लेकिन कोई भी नई चीज़ नहीं बन रही, तीनों पानी की मुख्तलिफ सूरतें हैं। हाँ, इनकी शेप में तब्दीली आ रही है, इनके साइज़ में तब्दीली आ रही है, लेकिन ये कोई नई चीज़ नहीं बन रही। अब हम ये कैसे देखेंगे कि ये रिवर्सिबल है कि नहीं? चलें, अब हमारे पास बन गई है भाप। अब इसके ऊपर आप क्या करें, ये इसमें से गरम-गरम पानी जो है वो उबल रहा है तो भाप बन रही है, इसके ऊपर हम ढक्कन रख दें। जैसे ही हम ढक्कन रखेंगे, दो मिनट के अंदर अंदर क्या होगा, उस ढक्कन के ऊपर पानी के छोटे-छोटे कतरे आ जाएंगे। इसका मतलब है गैस से वापस क्या बन गया, लिक्विड बन गया, यानी स्टीम से वाटर बन गया। और इस अमल को हम क्या कहते हैं, कंडेंसेशन। फिर हमारे पास पानी जो है, हम इसे क्या करते हैं, फ्रिज में रख देते हैं, बल्कि फ्रीज़र में रख देंगे। और हम क्या देखते हैं, जब बहुत ज़्यादा ठंडा इसको जो है वो टेम्परेचर मिलेगा, बहुत ठंडी ठंडा ठंडक होती है फ्रीज़र में, तो क्या होगा, ये वाटर आइस में यानी कि बर्फ़ में तब्दील हो जाएगा। और इस तरह हमें वापस बर्फ़ मिल गई। हम बर्फ़ से शुरू किया था, फिर हमारे पास हमने इसको गर्म किया तो पानी मिला, उसको गर्म किया तो उसको बॉयल किया तो स्टीम मिली, फिर हमने स्टीम को ठंडा किया तो कंडेंसेशन के ज़रिए वाटर बन गया वापस, लिक्विड वाटर, और उसको मज़ीद हमने बहुत ज़्यादा ठंडा किया तो हमें आइस यानी बर्फ़ हासिल हो गई। तो ये क्या है, रिवर्सिबल चेंज है, यानी कि आइस से वाटर बना तो वाटर से वापस आइस भी बन जाती है, वाटर से स्टीम बनी तो स्टीम से वापस वाटर भी बन जाता है। तो इस तरह से हमने क्या देखा, हमने देखी Physical Changes. और अब तक हमने Physical and Chemical Changes में से Physical Changes की बात की है। नेक्स्ट लेक्चर में हम Chemical Changes की बात करेंगे।